तो हेलो नमस्कार, जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel total learning पर। तो दोस्तों, जो स्टूडेंट आईटीआई का काउंसलिंग का इंतज़ार कर रहे थे तो उनके इंतज़ार की घड़ियां खत्म हो गई है और दोस्तों आप सभी का काउंसलिंग का डेट यहां पे जारी कर दिया गया है। ठीक है, अब मैं paramedical का भी बात करूंगा कि काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगा। पहले आईटीआई वाले को क्या नोटिफिकेशन जारी किया गया है, कब से स्टार्ट होगा काउंसलिंग की प्रक्रिया, क्या-क्या करना होगा, सारा चीज़ इस वीडियो में आपको दिखने वाला है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि दोस्तों आप हमारे इस चैनल पर नए हैं, पहली बार है, तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को ऑल जरूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को फटाफट अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए ताकि दोस्तों उन सभी को पास भी नोटिफिकेशन चला जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये आज ही के आज और अभी के अभी आया है। तो चलिए हम इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आपके सामने दिखाते हैं कि क्या-क्या चीज़ है उसमें। तो हमने दोस्तों यहाँ पे डाउनलोड कर लिया है और ये हमारे सामने खुल भी रहा है, खुल गया ना। अब देखिए, अब यहाँ पे क्या-क्या चीज़ है इसमें नोटिफिकेशन देख सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे लिखा हुआ है आईटीआई के लिए, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ऑनलाइन चॉइस फिलिंग काउंसलिंग का कार्यक्रम पूर्ण विवरण, है ना, पूर्ण तरह से विवरण इसमें दिया गया है। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना होगा, चॉइस फिलिंग करना होगा। चॉइस फिलिंग कहने का मतलब आपको कॉलेज चुनना होगा। ये चीज़ समझ में आ गया। अब देखिए ये चीज़ देखिए यहाँ पे लिखा हुआ website B C E C Bihar dot government dot in के विज्ञापन इतना इतना संख्या पर इतना तारीख को उपलब्ध करा दिया, यानी कि आज ये चीज़ आया हुआ है। और ये चॉइस फिलिंग की प्रक्रिया कब से होगी, तो यहाँ पे देख लीजिए, रजिस्ट्रेशन एवं चॉइस फिलिंग की प्रक्रिया दिनांक 9 से 11 से आरंभ होगी और उक्त निर्देश अनुसार चॉइस परफेक्ट क्या लिखा हुआ है, परफॉर्मेंस ऑफ आईटीआई ट्रेड भरे, है ना, उसमें मतलब आप अपना ट्रेड भर सकते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है अगर कोई विद्यार्थी फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं अथवा रजिस्ट्रेशन कर, कर अपना चॉइस फिलिंग नहीं करते हैं तो वैसे विद्यार्थियों को अगले चक्र यानी कि काउंसलिंग हेतु दोबारा रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग का मौका नहीं दिया जाएगा। तो इस चीज़ को आप लोग समझ गए, मतलब कि आपका दोस्तों चॉइस फिलिंग और रजिस्ट्रेशन एक ही बार होने वाला है, यानी कि आपको एक ही बार कॉलेज चुन लेना है। अगर फर्स्ट राउंड में नहीं आता है तो उसी के आधार पे आपको सेकेंड राउंड में चुनाया जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगेगी, पूरी जानकारी मैंने बता दिया है। और ये आपका काउंसलिंग कब से होगा, तो 9 तारीख से होगा। ये चीज़ आप लोग देख सकते हैं, 9 तारीख से ही होगा और ये ऑफिशियली आया हुआ है। तो और अब, अब इस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारे स्टूडेंट मुझसे कहे कमेंट करेंगे सर paramedical पॉलिटेक्निक का कब आएगा, तो ये चीज़ तो क्लियर हो गया। अब इसका कुछ दिन होने का कम से कम तो ये एक सप्ताह या दो सप्ताह के बाद दोस्तों फिर से आप सभी का नोटिफिकेशन जारी होगा। मैंने कहा ना नवंबर के एंड तक आप सभी का जा सकता है, तो स्थिर रहिए। अभी आईटीआई का दिया है, कुछ दिनों के बाद आपका भी आ जाएगा। ठीक है, इस पर मैं प्रोफेशनल वीडियो बना दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। तो फटाफट इस वीडियो को शेयर और लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।